नमस्कार दोस्तों, आपका फिर से स्वागत है हमारे चैनल में। आज हम साइंस पेडागोजी के महत्वपूर्ण प्रश्न को सॉल्व करने वाले हैं, तो चलिए शुरू करते हैं।
While selecting a performance task to help students develop research oriented skills in a science class, a teacher may pick up a topic. Okay. एक परफॉर्मेंस टास्क को हेल्प करने के लिए किसी क्लास में एक रिसर्च ओरिएंटेड जो एक्टिविटी है उसको कराना चाह रहा है क्लास में, तो कौन सा टॉपिक कोई शिक्षक चुन सकता है? ठीक है, किस तरह का टॉपिक उसने चुनना चाहिए साइंस क्लास में, तो बच्चों को रिसर्च की तरफ आ, उनका दृष्टिकोण किया जाए या उनका झुकाव जो है रिसर्च यानी शोध की ओर किया जाए, तो क्या होगा? Related to a problem faced by students in their day to day functioning and which is a part of the concepts to be covered for this class. ठीक है, तो रिसर्च में हम क्या करते हैं दोस्तों, किसी प्रॉब्लम पे ही तो रिसर्च करते हैं। तो जब हम बच्चों की डेली जो उनको कोई भी प्रॉब्लम्स आती हैं डेली फंक्शनिंग में लाइफ की, तो उसको कॉन्सेप्ट, उसका प्रत्यय बना के हम उसको कवर कर सकते हैं क्लास में। किसी प्रकार की, जैसे जल की समस्या है, वायु प्रदूषण है, या जैसे हमें क्लास एट्थ तक के बच्चों को ध्यान में रखते हुए इन प्रश्नों को हल करना होता है बच्चों को, तो कभी-कभी आप ये भी गलती कर देते हैं कि हायर लेवल पर इसको देखते हैं, क्योंकि ये जो आपका एग्जामिनेशन लिया जा रहा है वो केवल किस लिए लिया जा रहा है कि क्लास एट्थ तक के बच्चों के लिए, या तो क्लास वन टू फाइव या क्लास फाइव टू एट, तो उसमें आप लोगों को काबिल बनने के लिए दिया जा रहा है। तो कभी भी आप छोटे बच्चों को ध्यान में रखकर इसे सॉल्व करिएगा। ठीक है, तो इसका आंसर थर्ड है दोस्तों। नेक्स्ट में आते हैं, of the following activities in a science class the one with least educational value. किसकी एजुकेशनल वैल्यू सबसे कम है? Discussing a scientific, scientific principle. ठीक है, इसकी वैल्यू कम है इनके तुलना में। Drawing a design, constructing a model, reading about a simple experiment. ठीक है, साइंस क्लास किसकी? क्लास सिक्स टू एट की। ठीक है, तो उसमें क्या है, एक साइंटिफिक प्रिंसिपल को डिस्कस करना उतना महत्वपूर्ण नहीं है जितना कि एक डिजाइन ड्रॉ करना या किसी मॉडल को बनाना या किसी सिंपल एक्सपेरिमेंट को पढ़ना। ठीक है, अगले प्रश्न आते हैं।
Cognitive validity of science curriculum at upper primary stage implies that it should, ठीक है, जो कॉग्निटिव वैलिडिटी है, तार्किक वैधता कहते हैं जिसे, वो किसी साइंस क्लास में अपर प्राइमरी स्टेज यानी कि क्लास सिक्स टू एट में कैसे हम इम्प्लाइज करेंगे? By age be age appropriate, वो कैसे होनी चाहिए कि एज के हिसाब से होनी चाहिए। ठीक है, इसका अर्थ यही है कि क्लास में किस तरह का पाठ्यक्रम होना चाहिए साइंस का कि जिस जो अपर प्राइमरी स्टेज में है तो वहां पे किस तरह का होना चाहिए, एज अप्रोप्रिएट होना चाहिए, यानी कि जो स्टूडेंट हैं उनकी आयु को ध्यान में रखकर। Which statement is not true regarding recommendation of NCF 2005? NCF 2005 के अनुसार यह रिकमेंडेशन उन्होंने नहीं दी थी। Connecting knowledge to outside life, outside life के लिए नॉलेज को कनेक्ट करने का रिकमेंडेशन एनसीएफ 2005 ने नहीं दिया था। ठीक है, the first step of the scientific method is forming a hypothesis. किसी भी विज्ञान की मेथड यानी कि पद्धति के लिए सबसे पहले कौन सा स्टेप आता है, हम क्या करते हैं, एक हाइपोथेसिस बनाते हैं, एक परिकल्पना करते हैं ना किसी भी समस्या को लेके। ठीक है, फिर उसे डिफाइन करते हैं, तब जाके एक्सपेरिमेंट करते हैं, ऑब्जर्व करते हैं, फिर जाके हम रिजल्ट देते हैं। तो पहला स्टेप होता है हाइपोथेसिस का, यानी परिकल्पना निर्माण।
Science is considered to be questioning, exploring, doing and investigating. Which of the following activities carried out by Deepika is in teaching of science is best suited to satisfy these criteria?
ठीक है, साइंस क्या है? क्वेश्चनिंग करना, एक्सप्लोर करना, करके देखना और इन्वेस्टिगेट करना, ये विज्ञान में समझा जाता है। तो एक टीचर है दीपिका, तो उन्होंने क्या करना चाहिए विज्ञान पढ़ाते समय कि जो इस क्राइटेरिया को, ठीक है, पूरी तरह से सूट करता हो, क्वेश्चनिंग, एक्सप्लोरिंग, डूइंग और इन्वेस्टिगेटिंग आ जाए इसमें, तो क्या करेंगे वो project work on nature of sound. ठीक है, प्रकृति की आवाज में एक अगर प्रोजेक्ट वर्क दे दें बच्चों को तो उससे क्या करेंगे वो, सबसे पहले क्वेश्चन करेंगे। ठीक है, ये तो क्वेश्चन हो गया।
और उसमें भी क्वेश्चन करेंगे कि किस तरह से हम नेचर के साउंड को में प्रोजेक्ट बना सकते हैं। एक्सप्लोर करेंगे नेचर में जाके, प्रकृति में जाके, और इन्वेस्टिगेट करेंगे और कार्य करेंगे वहाँ पर जाके। तो ये सारे क्राइटेरिया इसमें फिट हो जाएँगे इस क्वेश्चन में, ठीक है। डिबेट कराने में जो है एक्सप्लोर नहीं हो पाएगा। यूनिट टेस्ट कराने में माइक्रो ऑर्गेनिज्म में केवल वो माइक्रो ऑर्गेनिज्म के बारे में लिख पाएँगे, लेकिन वो क्या करेंगे, एक्सप्लोर नहीं करेंगे। Group discussion on common disease ये भी नहीं हो पाएगा, क्योंकि क्या है, इसमें भी कुछ एक्सप्लोर करने जैसा नहीं है, या बहुत ज्यादा इन्वेस्टिगेट नहीं कर पाएँगे बच्चे। तो इन्वेस्टिगेट कहाँ कर पाएँगे, project work on nature of sound, ठीक है। नेक्स्ट प्रश्न है, good science education should be true to the child implies that science we teach should, ठीक है। अच्छा विज्ञान की शिक्षा, अच्छे विज्ञान की शिक्षा कैसे होनी चाहिए, ट्रू टू द चाइल्ड, यानी कि विज्ञान क्या है, सत्य माना जाता है ना। विज्ञान में कोई भी चीजें काल्पनिक नहीं होती हैं, उन्हें सत्य पे आधारित किया जाता है, सत्य पे वो खरी होनी चाहिए और पूरी तरह से वैध होनी चाहिए। जो उत्तर भारत में आता है, कोई भी मान लीजिए फिजिक्स का है, साइंस का है, तो वही उत्तर अमेरिका में भी वही बच्चा जानेगा, ठीक है। अगर मनुष्य का नाम botanical zoological name Homo sapiens sapiens है, तो वही नाम अमेरिका में भी होगा, चाइना में भी होगा, इंग्लिश में, ठीक है, जब भी साइंस में। तो इसी तरह से कि बच्चे के लिए जब सत्य कब होगी, जब वो होगा to understandable to the child, it is be understandable, बच्चे के समझ में आना चाहिए, ठीक है। जो साइंस हम पढ़ाएँ वो बच्चे के समझ में आ जाए, इस वही साइंस उसके लिए क्या होगी, सत्य होगी, ठीक है। क्योंकि जब वो हम जैसे कोई चीज पढ़ाएँगे बच्चे को, अगर वो उसे सीधा सही से समझ जाए तो तभी तो उसे सच बनाएगा, अगर उसे समझ में नहीं आएगा तो वो उसको गलत रूप में भी किसी को बता सकता है। इसलिए science education true to the child when it be understandable to the child. The following steps not in the proper sequence are generally recommended to be following in scientific method. ठीक है, जो नीचे दिए गए स्टेप्स हैं उनमें से ये रिकमेंड किया गया है कि वो एक प्रॉपर सीक्वेंस में नहीं है, हमें साइंटिफिक मेथड के हिसाब से उन्हें एक सीक्वेंस में रखना है। ये क्वेश्चन भी मेरे हिसाब से बहुत ज्यादा Important है दोस्तों, क्योंकि इसमें घुमा फिरा के प्रश्न पूछे जाते हैं। जैसे कि अभी हमने एक क्वेश्चन देखा था जिसमें पहला स्टेप क्या है कह रहे हैं उसका, तो वो था टेस्टिंग ऑफ हाइपोथेसिस। इस तरह से कोई भी स्टेप पूछ सकते हैं कि लास्ट स्टेप क्या है, ठीक है, या सारे स्टेप्स को इसी तरह सीक्वेंस में अलग-अलग दे देंगे और उन्हें हमें एक क्रम में लगाना होगा। तो आइए देख लेते हैं सही उत्तर क्या है।
तो जैसा कि हमें सबसे पहले क्या करेंगे कि आइडेंटिफिकेशन ऑफ प्रॉब्लम, ठीक है, सबसे पहले तो हमें क्या होना चाहिए, प्रॉब्लम पता होनी चाहिए, ठीक है। उसके बाद दूसरा आता है, फिर हम फॉर्मुलेशन ऑफ हाइपोथेसिस करते हैं, यानी कि जो हमारी हाइपोथेसिस है उसका निर्माण करते हैं। फिर जाके हम डेटा कलेक्ट करेंगे, फिर टेस्ट करेंगे कि हमारी हाइपोथेसिस सही थी या नहीं, फिर हम कंक्लूजन देंगे दोस्तों। तो इसका आंसर है चौथा। सबसे पहले आइडेंटिफिकेशन ऑफ प्रॉब्लम, जो यहाँ पर गणित में भी एक साइंस की कक्षा में का उदाहरण दिया था कि उन्होंने क्या करना है, ठीक है। तो नेचर साउंड की बात हो रही थी, तो उसी तरह से सबसे पहले तो प्रॉब्लम आइडेंटिफाई करी बच्चों ने, ठीक है। दूसरा करेंगे कि हाइपोथेसिस बनाएंगे, उसको सॉल्व करने के लिए हम इसे किस तरह सॉल्व कर सकते हैं वो देखेंगे वो लोग। उसके बाद डेटा कलेक्ट करने जाएंगे, फिर जाके टेस्ट करेंगे और उसके बाद अपना कंक्लूजन देंगे, ठीक है। तो ये थे कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न पिछले साल पूछे गए, जो आने पिछले सालों में पूछे गए हैं CTET में, और आने वाले साल में या आने वाले CTET एग्जाम्स में के लिए भी ये बहुत महत्वपूर्ण है दोस्तों, तो इनको आप जरूर देख लीजिए। साइंस पेडागोजी के ये क्वेश्चन थे, ठीक है। और जिन्होंने चैनल सब्सक्राइब ना किया वो सब्सक्राइब जरूर कर लें इस चैनल को। Thank you.
दोस्तों अभी भी जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो वो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन जरूर जरूर दबा लें नए नए वीडियोस।